Film maker Aditya Chopra ने लिया एक और बड़ा फैसला। तो क्या है वो फैसला, आइए मैं बताती हूँ आपको। Hey friends, this is me Manu and you are watching Boogle Bollywood. अगर हम बात करें फिल्म मेकर Aditya Chopra की, तो उन्होंने हमारी बॉलीवुड इंडस्ट्री को बड़ी बड़ी और ब्लॉकबस्टर्स पिक्चर्स जरूर दी हैं, लेकिन उसके साथ ही वो एक बहुत अच्छे इंसान भी हैं। ये उन्होंने अभी फ़िलहाल साबित तो कर ही दिया है। जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया कि उन्होंने एक फ़ैसला लिया था कि वो वैक्सीनेशन के कुछ डोज खरीदेंगे ताकि फ्रंटलाइन वर्कर को वो वैक्सीनेशन डोज मिल सके, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। उसके साथ ही उसके बाद उन्होंने एक फैसला लिया कि जो डेली वेजेस वर्कर हैं फिल्म इंडस्ट्री के, जैसे कि कैमरा यूनिट, सफाई कर्मचारी, गार्डनर्स एंड ऑल those, तो उन्होंने फैसला किया था कि वो उनके घर तक राशन पहुंचाएंगे और कुछ पैसे भी देंगे ताकि वो अपना गुजारा कर सकें। ऐसे क्राइसिस में बेहद ज़रूरी है कि आप लोग अपना गुजारा कर सकें। इसलिए Aditya Chopra अपनी तरफ से पूरा बेस्ट कोशिश कर रहे थे कि सभी को वो अपनी मदद दे सकें और किसी को भूखा ना मरना पड़े। उसके साथ ही उन्होंने एक बहुत अच्छा फैसला अब दोबारा लिया है। उन्होंने फैसला लिया है कि जो वो ग्रैंड पार्टी करने वाले थे, अब आप सोच रहे होंगे ऐसे टाइम में कौन ग्रैंड पार्टी करता है और किस चीज़ की ग्रैंड पार्टी भाई, तो ग्रैंड पार्टी करने वाले थे वो यशराज फिल्म के 50 इयर्स कंप्लीट होने की। ये तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन कोविड नाइन्टीन के चलते ऐसा पॉसिबल ही नहीं हो सका। उसके बाद उन्होंने फैसला किया कि जो बजट उन्होंने उस चीज़ के लिए रखा था कि वो ग्रैंड पार्टी में इतने पैसे लगाएंगे, उसके बाद उन्होंने फैसला बदल दिया है। उन्होंने फैसला ले लिया कि वो अब उस पैसे को कोविड नाइन्टीन के क्राइसिस के बजट में डाल देंगे ताकि जो भी नेसेसरी चीज़ें हैं वो खरीदी जा सकें और किसी को भी अपनी जान ना गंवानी पड़े। ये फैसला उन्होंने काफ़ी अच्छा लिया है और दिल से मैं उनको सल्यूट भी करती हूँ। जहां बॉलीवुड के बड़े-बड़े सेलिब्रिटीज कंधे से कंधा मिलाकर काम कर रहे हैं, अब वहीं Aditya Chopra भी उसे लिस्ट में शामिल तो हैं, लेकिन वो सबसे अच्छा काम जरूर कर रहे हैं और लोगों से खूब सारा प्यार भी बटोर रहे हैं। कोविड नाइन्टीन के ऐसे क्राइसिस में बेहद ज़रूरी है ऐसे लोगों का सामने आना ताकि हम अपने देश को बचा सकें और कोविड नाइन्टीन जैसे वायरस को हरा सकें। बॉलीवुड की ऐसी ही अपडेट से जुड़े रहने के लिए जरूर देखते रहिएगा हमारा चैनल Boogle Bollywood.